अच्छा, मैं डेफिशिएंसी की तरफ बढ़ूं बेटा उसके पहले कुछ और चीज़ें आपको बताना चाहूँगी। फ्लावर के अंदर डीले करने वाले, डीले फ्लावरिंग, ये आप चाहें तो किसी एक स्पेसिफिक जगह पे मेंशन कर सकते हैं। जो फ्लावरिंग को डीले करते हैं that is M O S N, M O S N. यहाँ पे N for nitrogen, S for sulphur and M O for molybdenum. ये तीन एलिमेंट्स है ना, ये तीनों एलिमेंट्स जो हैं ये किसके लिए, इन, किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है? They are responsible for delay in flower ripening, flowering sorry not flower ripening, in flowering, flower के प्रोडक्शन में ये बहुत ज़्यादा हिंड्रेंस कॉज करते हैं अगर ये एलिमेंट्स मेरे पास नहीं है तो, है ना। फिर एक चीज़ देखिए, इनहिबिट सेल डिवीजन। अगर सेल डिवीजन की प्रोसेस को आपको रोकना हो तो मैं आपको याद करने का भी तरीका बता देती हूँ। Remember it, S M O K, है ना, स्मोक। याद कैसे रखोगे? जैसे हम स्मोकिंग करते हैं तो smoking is injurious to our health, ऐसा बोला जाता है ना, आपने सुना है ये फेमस डायलॉग। अगर आप बहुत ज़्यादा स्मोक करते हैं तो सेल्स जो है वो कैंसरस सेल्स के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो आप, आप ज़रा मेकआउट करने की कोशिश कीजिए कि यहाँ पे मेरे, आ, मेरे पास जो एलिमेंट्स हैं, एम, आ, मैंने ऑक्सीजन गलती से लिख दिया बेटा, वो ऑक्सीजन इग्नोर करना है हमें, पर बोलने में हमें उस ऑक्सीजन को इन्वॉल्व करना है, ऐसे याद रखिए, सॉरी ऐसे याद रखिए, अब ठीक है, है ना। तो जो सेल डिवीजन को इनहिबिट करते हैं that is smoking. अपन ऐसा बोलते हैं स्मोकिंग, तो इसको ऐसा बोल के देखिए स्मोकिंग, ओ, ओ को हटा दीजिए, ओ is beneficial तो ओ को कंसिडर मत कीजिएगा। S for sulphur, molybdenum, potassium and nitrogen. अगर ये चार एलिमेंट्स मेरे पास मेजरली नहीं है, इनकी कमी है मेरे प्लांट्स में, so that is going to result in inhibition of cell division. मेरा प्लांट जो है वो डिवाइड नहीं कर पाएगा, cell is not going to get divide. तो जो सेल डिवीजन को इनहिबिट, इनहिबिट करते हैं वो ये चार एलिमेंट्स है मेरे पास। याद कैसे रखेंगे? स्मोकिंग से याद रखेंगे, delay flower ripening, moon sun से याद कर लीजिए, है ना। मून कैसे? एमओ मून और सन एस एन। तो मून सन जो है ये मेरे पास फ्लावरिंग को डीले करने के लिए है, और बचे हुए नीचे के जो चार एलिमेंट्स हैं, ऑक्सीजन बिल्कुल भी मत काउंट कीजिएगा, ये सिर्फ हमने याद रखने के लिए ऑक्सीजन इंक्लूड किया है, और ये एलिमेंट्स मेरे पास सेल डिवीजन को इनहिबिट करने के लिए। मतलब मैं साफ साफ समझ पा रही हूँ ना कि अगर किसी एलिमेंट को मुझे मेरे प्लांट को देना है तो उसे एक लिमिटेड वैल्यू, एक स्पेसिफिक रेंज में देना पड़ेगा, मैं उसे ना कम दे सकती हूँ ना मैं ज़्यादा दे सकती हूँ। समझना मेरी बात को।
ये अगर मेरे प्लांट के अंदर मैंने ग्रोथ को प्लॉट किया है विद द कॉन्सेंट्रेशन, है ना, ये ग्रोथ मैंने यहाँ पे प्लॉट की है विद कॉन्सेंट्रेशन। तो देखिए जैसे जैसे किसी एलिमेंट का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ रहा है धीरे धीरे ग्रोथ हो रही है, मतलब ग्रोथ अभी काफ़ी कम रेट पे चल रही है। एक समय आएगा जिस समय पे ये ग्रोथ स्टेशनरी होने के बाद, जैसे यहाँ तक तो ये ग्रोथ बढ़ी, धीरे धीरे बढ़ी, ग्रेजुअली बढ़ी, उसके बाद ये ग्रोथ लगभग स्टेशनरी हो गई, है ना। स्टेशनरी ग्रोथ होना मतलब अब मेरे प्लांट को जो मिनरल है वो सफिशिएंट क्वांटिटी में पहुँच रहा है, जितना उसे चाहिए था उतना उसे मिल गया, बस अब उसने अपनी ग्रोथ को क्या कर दिया, स्टेबलाइज। तो this is the most stable position, right, इसलिए मैं उसे अलग कलर से हाईलाइट कर रही हूँ। उसके बाद अगर मेरे प्लांट में ग्रोथ एलिमेंट जो है उसका कॉन्सेंट्रेशन आप फिर बढ़ाते गए तो उल्टा मुझे एक निगेटिव इम्पैक्ट दिखने लगा। भाई ऐसा तो नहीं होना चाहिए था ना, जब तक एलिमेंट की कमी थी तब तक ग्रोथ वॉज वेरी स्लो, है ना, जैसे ही एलिमेंट मिला ग्रोथ वॉज स्टेबल, तो अब तो स्टेबल ही रहनी चाहिए ना, अगर आप एलिमेंट बढ़ा भी दें तो नहीं बेटा, अगर आपने एक्सेस एलिमेंट बढ़ा दिया तो ये मेरे पास बेस्ट रेंज थी, एक्सेस एलिमेंट कर दिया आपने तो that is going to result in toxicity, है ना। अब ये नुकसान पहुंचाएगा, ज़रूरत से ज़्यादा कोई भी चीज़ नुकसान ही देती है, वो यहाँ पे प्रूव हो रहा है। फाइन, यहाँ पे अगर तुमने बहुत लंबे समय तक इस पर्टिकुलर एलिमेंट का, सपोज आप पोटेशियम ले लीजिए, पोटेशियम आपने इसे बहुत लंबे समय तक कम ही दे के रखा तो आपको इसमें Deficiency Symptoms दिखना शुरू हो जाएँगे, मतलब this will be deficiency zone, और वही पढ़ रहे हैं हम, है ना। यहाँ पे प्लांट के पार्ट में डेफिशिएंसी सिम्टम आ जाएँगे। अब वो आपके बैक ऑफ द माइंड चलना चाहिए, जो कॉन्सेप्ट मैंने आपको पहले पढ़ा दिया है कि अगर मोबाइल एलिमेंट होगा तो डेफिशिएंसी सिम्टम किस में दिखेंगे, इमोबाइल एलिमेंट होगा तो डेफिशिएंसी सिम्टम किस में दिखेंगे। आप भूल गए हो तो याद दिला दूँ, अगर मेरा एलिमेंट मोबाइल है तो डेफिशिएंसी सिम्टम मुझे ओल्डर लीव्स में दिखेंगे, अगर इमोबाइल है तो डेफिशिएंसी सिम्टम मुझे यंगर पार्ट्स या यंगर लीव्स में दिखेंगे। I hope that is clear. तो अब देखिए वापस से आ जाइए इसी ग्राफ पे, uh, just give me a second. हम्म, आइए अब अगर यहाँ पे मैं बात करूँ तो that is deficiency zone, ये मैं बात करूँ तो that is toxicity level. तो बेस्ट रेंज क्या है भाई? बेस्ट रेंज को मैं कहती हूँ critical concentration. So here is critical concentration. Spelling गलत लिख दी है मैंने, ठीक कर देती हूँ। It is referred as critical concentration, मतलब वो मिनिमम वैल्यू जिस वैल्यू पे मेरा प्लांट एक परफेक्ट ग्रोथ, अ, पैटर्न शो करेगा, ना ज़्यादा है ना कम है। तो मुझे किसी भी एलिमेंट का एक क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन पता होना चाहिए। चाहे आप सोडियम का ले लें, एक स्पेसिफिक वैल्यू है, पोटेशियम का ले लो बेटा, एक स्पेसिफिक वैल्यू है। ये सब हमने कैलकुलेट करके रखी है और कहाँ से कैलकुलेट की है, हाइड्रोपोनिक्स याद आता है ना, हमने चैप्टर की शुरुआत ही की थी हाइड्रोपोनिक्स से, एक्वापोनिक्स से हमने शुरुआत की थी, बस वहीं से इन एलिमेंट्स का टॉक्सिसिटी लेवल और डेफिशिएंसी लेवल मुझे पता है, तो मैंने सिर्फ फोकस किया है कॉन्सेंट्रेशन, क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन पे। I hope that is clear, perfectly clear, है ना। तो डेफिशिएंसी सिम्टम अब किसमें क्या होते हैं वो हम देख लेते हैं। क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन हमारे पास एक बार और है, जो मिनिमम कॉन्सेंट्रेशन है below which growth is retarded. हमेशा ध्यान देंगे आप इस बात पे कि ग्रोथ को ही मैं क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन से रिलेट करूंगी। ऐसा नहीं होगा कि plant all of a sudden die हो जाएगा, it will do it gradually, धीरे धीरे होगा। क्यों बेटा? क्योंकि डेथ हमेशा सडन नहीं होगी, death is always always gradual. ये अलग बात है कि आपको चेंजेस नहीं दिख रहे हैं, है ना। आपको जिस दिन चेंज दिखे, जिस दिन उसका इफेक्ट दिखा, आपने कहा अभी ये प्रोसेस हुई, नहीं, ऐसा नहीं है। ये प्रोसेस लॉन्ग बैक शुरू हो चुकी है, सिर्फ आपको एक्सप्रेस नहीं हुई थी, राइट। तो क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन में पहले तो मुझे ग्रोथ रिटार्ड दिखेगी, ग्रेजुअली मेरा प्लांट जो है वो नेक्रोसिस या क्लोरोसिस पे जाएगा। कैसे मैं बताती हूँ अभी आपको। ये जो Essential Elements हैं इनका एक क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन मुझे चाहिए। अगर इनका डेफिशिएंसी होता है तो that deficiency leads to either one of the symptom necrosis, है ना भाई, कोई तो सिम्टम आएगा ना। तो पहला सिम्टम क्या है? नेक्रोसिस। नेक्रोसिस का मतलब होता है डेथ ऑफ the cell, हाँ, ऑर्गेनिज्म नहीं, दोनों में डिफरेंस है। मैं ऑर्गेनिज्म की बात नहीं कर रही हूँ, मैं सेल की बात कर रही हूँ। उस सेल की ग्रोथ जो है काफी कम होते होते वो सेल मर ही जाना है, राइट। और अदरवाइज प्लांट के अंदर तो आपको और एक चीज बहुत इजीली दिख सकती है, we call it as, uh, sorry, we call it as chlorosis, ठीक है, इसे हम बोलते हैं क्लोरोसिस। क्लोरोसिस का मतलब जो मिड रिब होती है प्लांट की वेन की, थोड़ा सा इमेजिन करके देखिएगा, मैं जानबूझ के ये चीज़ ड्रॉ नहीं कर रही हूँ so that you can visualise. आप विजुअलाइज करेंगे तो चीज़ें दिमाग में ज़्यादा इजीली बैठेंगी। देखिए प्लांट की लीफ होती है, उसमें मिड रिब होती है, मिड रिब के आसपास से क्लोरोफिल कम होना शुरू हो जाएगा। ये क्लोरोसिस ग्रेजुअली ब्लॉकेजेस क्रिएट करता है आपकी वेन्स में, आपकी मतलब प्लांट की वेन्स में। प्लांट की वेन्स क्या काम करती हैं, हमारी वेन्स क्या काम करती हैं भाई, ब्लड को लेके जाती है ना। वैसे ही प्लांट की वेन्स जो है वो वाटर के ट्रांसपोर्टेशन में मदद करेंगे। तो इमेजिन बेटा, अगर कोई भी when block हो गई तो क्या वाटर का मूवमेंट ब्लॉक नहीं होगा? बिल्कुल होगा। वाटर का मूवमेंट ब्लॉक हुआ तो क्या एक इंपॉर्टेंट रॉ मटेरियल मेरे फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस से कम नहीं हो गया? बिल्कुल हो गया। तो आपका फोटोसिंथेसिस रुक जाना है। फोटोसिंथेसिस रुक जाना है मतलब लीफ को स्टार्च नहीं मिलना है, स्टार्च नहीं मिलना है मतलब it will lead to death of the leaf. Got the point? Logical है ना बेटा, इसको कुछ भी रटने की ज़रूरत नहीं है, इजी है। आप सिर्फ चीज़ों को लिंक करते जाइए, आसान हो जाएगा और रटना बिल्कुल नहीं पड़ेगा। सो क्लोरोसिस का मतलब होता है वेन्स में ब्लॉकेजेस होना, है ना, they will get block, drained off नहीं होगा वाटर, और ब्लॉक होने के कारण लीफ को सफिशिएंट रॉ मटेरियल्स नहीं मिलेंगे, जिसके कारण लीफ फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाएगी, right. So these are the deficiency symptom. कुछ और सर्टन एलिमेंट्स की डेफिशिएंसी सिम्टम्स हम देखते हैं, element to element of course vary करेगा। फॉर एग्जाम्पल पोटेशियम अगर कम है, है ना, पोटेशियम की डेफिशिएंसी है, तो प्लांट के अंदर कौन सी प्रोसेस ऐसी है जो होना बंद हो जानी है और आपको दिखाई भी देगी। Can I say that it is opening and closing of stomata? Specially it is opening of stomata, isn't it? कैसे? टर्जिडिटी याद करिए, मैंने कहा था पोटेशियम जो है, सो सॉरी, पोटेशियम जो है that is responsible for turgidity, है ना, टर्जिडिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तुमने पोटेशियम निकाल लिया तो मेरे स्टोमेटा जो है वो फ्लैसिड हो जाएँगे। फ्लैसिड मतलब शेप कुछ ऐसा रहेगा, है ना, it would be a permanent shape. और ऐसा शेप क्या ट्रांसपिरेशन करने देगा? नहीं। क्या फोटोसिंथेसिस, अ, फोटोसिंथेसिस होने देगा? नहीं, क्योंकि स्टोमेटा क्लोज है। क्लोज स्टोमेटा से ना गैशियस एक्सचेंज होगा ना ट्रांसपिरेशन होगा। Gaseous exchange was needed for photosynthesis, again raw material, और transpiration was for water loss. तो हर एलिमेंट के लिए अलग-अलग मेरे पास डेफिशिएंसी सिम्टम आएँगे, तो it will vary from element to element. Mineral deficiency कौन से प्लांट में कौन से एलिमेंट की है उसके बेसिस पे हम उसके टॉक्सिसिटी लेवल और उसकी डेफिशिएंसी डिसीजेस के बारे में बात करते हैं, राइट। हमने कुछ डेफिशिएंसी डिसीजेस देख भी ली हैं। आगे चलते हैं बेटा, अगर कोई मिनरल डेफिशिएंट है किसी प्लांट में और अगर आपने वो मिनरल प्लांट को दे दिया है तो बट ऑब्वियस सी बात है कि उसके अंदर जो डेफिशिएंसी थी अब वो ओवरकम हो जाएगी। ये, अ, ऑब्वियस है, इसमें कोई लॉजिक नहीं है, कुछ नहीं है। भाई बीमारी हुई इसीलिए थी क्योंकि उस पर्टिकुलर मिनरल की कमी थी, तो जैसे ही वो मिनरल आपने प्लांट को दे दिया वैसे ही वो बीमारी भी क्या हो जाएगी, रिकवर हो जाएगी। तो डेफिशिएंसी या मिनरल डेफिशिएंसी जो है उससे रिलेटेड सिम्टम्स जो हैं वो धीरे-धीरे रिकवर हो जाते हैं if in case you supply the same mineral और the same nutrient in the solution, right. इसके अलावा आप जरा उल्टा भी सोच के देख लीजिए आप एक बार, अगर आपने ये डेफिशिएंसी बहुत लंबे समय तक बने रहने दी तो प्लांट इवन मर भी सकता है। और अगर आपने इस मिनरल को प्रोवाइड करते टाइम ये मिनरल को कुछ ज़्यादा ही प्रोवाइड कर दिया तो इवन टॉक्सिसिटी हो सकती है। मतलब you need to create a balance, आपको एक बैलेंस मेंटेन करके रखना पड़ेगा, आपको एक बैलेंस रखना पड़ेगा कि आपका प्लांट जो है वो ना एक्सेस में रहे, ना, अ, डिप्राइवेशन जिसमें हो, डेप्रिवेशन जिसमें हो, ऐसा भी ना हो, डेफिशिएंसी भी ना हो, राइट। तो इस तरीके से हम ये मिनरल डेफिशिएंसी को डिस्कस करते हैं।
मैंने आपको कुछ एक बेसिक आइडिया दिया ही था कि कुछ एलिमेंट्स हमारे मोबाइल हैं, जैसे एन पी के, मैग्नीशियम, सल्फर। ये एलिमेंट्स हमेशा पुराने टिश्यूज़ में, पुराने प्लांट के पार्ट्स में, ओल्डर पार्ट्स में ज़्यादा एक्सप्रेस होंगे और यंगर पार्ट्स में जो है कंपैरेटिवली लेस एक्सप्रेस होंगे। इसी तरह इमोबाइल, इमोबाइल एलिमेंट्स जो हैं, मतलब जो हमारे स्ट्रक्चर को सपोर्ट करने में मदद करते हैं, जैसे कैल्शियम, ये एलिमेंट्स इमोबाइल एलिमेंट्स की कैटेगरी में आते हैं और ये यंगर टिश्यूज में आपको सबसे पहले इनकी डेफिशिएंसी दिख जाएगी। ओके, जैसे बच्चों कैल्शियम की डेफिशिएंसी जब होती है ना, तो जो लीफ है वो कर्ल होना शुरू हो जाती है, तो वो लीफ का कर्लिंग जो है that indicates deficiency of calcium. Okay, तो इस तरीके से ये मोबाइल इमोबाइल एलिमेंट्स की Deficiency Symptoms हमें आते हैं। अब अगर जैसे कुछ मैं प्रॉब्लम्स की, कुछ डेफिशिएंसीज की बात करूँ तो मेरे पास एक है क्लोरोसिस। क्लोरोसिस का मतलब होता है क्लोरोफिल का खत्म होना धीरे धीरे, लॉस ऑफ क्लोरोफिल, जिससे जो पत्तियाँ हैं, जो लीफ है, वो कैसी हो जाएँगी बेटा, धीरे धीरे they start turning to yellow. तो क्लोरोसिस का मतलब होता है लीफ का येलो टर्न हो जाना। ये जो, अ, येलोइंग ऑफ लीफ है, turning of yellow of leaf है, ये sodium, potassium, magnesium, sorry nitrogen, potassium, magnesium, sulphur, iron, zinc, molybdenum and manganese के कारण होता है, राइट। ये कुछ एलिमेंट्स हैं जिससे मेरी प्लांट की लीफ जो है, आप देखिए सिर्फ वेन्स के क्रॉस थोड़ा-थोड़ा क्लोरोफिल आपको दिख रहा है, बाकी पूरी पत्ती जो है वो पीली पड़ चुकी है। This is what is referred as chlorosis. तो क्लोरोसिस का मतलब होता है लॉस ऑफ क्लोरोफिल, और क्लोरोफिल धीरे-धीरे खत्म हो जाने से प्लांट जो है वो फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाएगा। प्लांट मतलब जिस पार्ट में ये प्रॉब्लम हो रही है वो पार्ट, वो हिस्सा, वो लीफ फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाएगी। और अगर that leaf is not going to perform photosynthesis, of course it is going to get die, right. तो ये कुछ एलिमेंट्स हैं जिनकी डेफिशिएंसी से क्लोरोसिस हो सकता, हो सकता है। The next is necrosis. Necrosis का मतलब होता है टिश्यू की डेथ ही हो जाना, है ना। नेक्रोसिस पर्टिकुलरली आपको लीफ टिश्यूज में ही देखने को मिलेगा और ये टर्म भी हम लीफ टिश्यूज के लिए ही यूज करते हैं। तो नेक्रोसिस का मतलब होता है कि लीफ टिश्यूज का धीरे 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 डाई आउट हो जाना, the organ is lost completely. और अगर अब ऑर्गन जो है वो मर गया है तो बट ऑब्वियस सी बात है कि उसका फंक्शन, उसका रोल जो है वो प्ले नहीं हो पाएगा। और ये जो क्लोरोसिस, सॉरी, ये जो नेक्रोसिस है, ये नेक्रोसिस आप यहाँ पे ऑब्जर्व कर सकते हैं। देखिए ऐसे ब्लैक कलर के स्पॉट्स डेवलप होना शुरू हो जाएँगे लीफ के बेस पे, लीफ के बॉटम बेस पे आपको दिखाई देने लगेंगे। ये specifically calcium, magnesium, copper and potassium के कारण होती है। कैसे याद रख सकते हो बेटा? का, कू, का, मग, ऐसे याद कर लीजिए। थोड़ा सा फनी है, लेकिन इसीलिए दे रही हूँ कि आपको शायद याद रह जाए, क्योंकि इन एलिमेंट्स को याद रखना बहुत मुश्किल है। तो अगर कोशिश करें तो इस तरीके से ध्यान रख लीजिएगा, है ना। काकू का मग, ये किसके लिए है? नेक्रोसिस के लिए। नेक्रोसिस का मतलब होता है death of leaf tissue, right. तो इस तरीके से आप इसे याद रख सकते हैं। सेल डिवीजन का इनहिबिशन मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, है ना। स्मोकिंग हमने पढ़ा था निमोनिक, तो देख लीजिए sodium, sorry nitrogen, potassium, sulphur and molybdenum. Sodium Na होता है, बार बार पता नहीं क्यों सोडियम याद आ रहा है। तो स-, अ, nitrogen, potassium, sulphur and molybdenum, ये तीन जो एलिमेंट्स है मेरे, ये तीनों एलिमेंट्स सेल डिवीजन को इनहिबिट करते हैं। मतलब हमने इसे कैसे याद रखा था बेटा? स्मोकिंग, राइट, है ना। हम स्मोकिंग बोलते हैं ना, उसको स्मोकिंग ना बोलते हुए थोड़ा सा मॉडिफाई कर लीजिए, smoking. Okay, so that is what is called as inhibition, और I, I mean those elements are uh, known to cause और known to inhibit the cell division. Delay in flowering हमने डिस्कस किया था, स-, अ, हमारा जो नाइट्रोजन है, सल्फर है, मॉलिब्डेनम है, इन तीन एलिमेंट्स के कारण फ्लावरिंग नहीं हो पाता टाइम पे, डिले होती है फ्लावरिंग, फ्लावर बहुत धीरे-धीरे बनते हैं, अल्टीमेटली आपका प्लांट जो है वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन डिले करता है। ऐसा भी हो सकता है कि प्लांट सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर ही ना पाए, राइट, इतना डिले हो जाए।